CISCE board के रिजल्ट पब्लिकेशन से ठीक पहले अपने पूरे निजाम यानी कि सिस्टम को चेंज कर दिया है। नया सीईओ और सेक्रेटरी को अपॉइंट किया है, जो अपने पहले के सेक्रेटरी हैं उनके सारे वर्क को रिप्लेस करेंगे। और ये नए सेक्रेटरी सीबीएसई के एकेडमिक्स डायरेक्टर रहे जोसेफ इमैनुअल है। आपको बता दें कि CISCE एक ऑर्गेनाइजेशन है जो पिछले एक साल से जब उनके सेक्रेटरी और सीईओ गैरी अराथून बस समझ लीजिए कि वो रिटायर्ड कर गए थे, उसके बाद से नए सेक्रेटरी की तलाश की जा रही थी और एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से यह सेक्रेटरी आपको सीबीएसई के तरफ से रिटायर होने के बाद जोसेफ एमेनुअल है, जो कि पहले एकेडमिक्स डायरेक्टर हुआ करते थे सीबीएसई में, और उनको यहाँ पर CISCE का सेक्रेटरी और कह लीजिए कि सीईओ भी उनको बनाया गया है। इसके बनाने के पीछे है कि पहला सी आई CISCE के पूरे सिस्टम को ओवरहॉल करना या चेंज करना या बेहतर बनाना है। दूसरी बात यहाँ पर यह बोली गई है, जो स्कूलों को इंस्ट्रक्शंस दे दिए गए हैं कि इस बार जो रिजल्ट के पब्लिकेशन है इसको लेकर स्कूल भी उतना ही तैयार रहेंगे और करीब 24 से 48 आवर पहले ये रिजल्ट को लेकर CISCE बात कर लेगी। और जब ये स्कूल है यानी कि उसके स्टेक होल्डर हैं पूरी तरह से तैयार होंगे, उसके बाद ही इस रिजल्ट के पब्लिकेशन की बातें स्पष्ट होंगी, यानी कि रिजल्ट के पब्लिकेशन की तैयारी की जा रही है। थर्ड बात बोली गई है 2024 के ICSE एंड ISC result को लेकर कि इन रिजल्ट्स के अपलोडिंग का वर्क कंप्लीट होने की प्रोसेस कंप्लीट है, यानी कि अपलोडिंग का काम हो चुका है और कॉपी चेकिंग भी नियरली कंप्लीट हो गया है। इस विषय पर हम बाद में बात करेंगे, लेकिन इसको लेकर यहाँ पर जो डेटा सामने आए हैं बहुत सारे स्कूलों के प्रिंसिपल ने बताया है और जानकारियां दी गई हैं कि स्कूल की ओर से अब किसी तरह के डेटा के प्रोडक्शन की बात CISCE को नहीं है और CISCE पूरे तरह से रिजल्ट के प्रोसेसिंग में लगी हुई है। तो वो अपने वेबसाइट के साथ साथ जितने भी मीडियम है जिसके द्वारा रिजल्ट को पब्लिश करेगी, जैसे एसएमएस के द्वारा, जैसे कि ऐप पर, जैसे कि आपके स्कूलों को भेज दिया जाना है, जैसे कि वेबसाइट है और इसके अलावा अन्य सारे मीडियम्स भी बन जाते हैं। गवर्नमेंट का एक साइट आपके पास है, उमंग है, और इसके साथ डिजी लॉकर में भी आपके रिजल्ट को देन एंड there provide कर देगी। तो इन सब को इंटीग्रेट करने के बाद CISCE कह रही है। तो कुल मिला के सिचुएशन यही बन रहा है कि अब स्टूडेंट के सामने रिजल्ट को लेकर जो लेटेस्ट सबसे नई इंफॉर्मेशन है, CISCE ने अपने नए सेक्रेटरी और सीईओ के सिग्नेचर से ये रिजल्ट को जारी करेगी और इससे पहले पूरी तरह से दुरुस्ती करेगी। और यह CISCE CBSE के पैटर्न पर चलने वाली है, क्योंकि CBSE के पहले डायरेक्टर रहे एकेडमिक डायरेक्टर जोसेफ इमैनुअल, जिन्होंने बहुत सारे वर्क किए हैं, उनको CISCE का चीफ सीईओ और आप कह लीजिए कि सेक्रेटरी भी तय किया गया है। और इस तरह से यह एक पूरे ओवरऑल सिचुएशन की बात करता है। इसी बीच 2025 के बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए भी बहुत सारे चेंजेज हुए हैं ICSE के लेवल पर और ISC के लेवल पर, जिसको एक सीरीज के साथ मैं आपको डिटेल में सब्जेक्ट वाइज बताऊंगा, तो बने रहने हैं। और स्टूडेंट हैं, ये जो बायोलॉजी का पेपर है इसको देख सकते हैं, यह बुक है जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में 2025 बैच के स्टूडेंट के लिए और भी बहुत कुछ और बहुत सारी जानकारियां हैं, तो बने रहने। वीडियो के एक बार फिर रिक्वेस्ट लाइक कर दीजिए, चैनल को शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब करना याद रखें।